कहां हुआ कतल कहां हुई चोरी कहां हुई है सबसे बड़ी वाबदार किसकी प्लाश में धड़ पकड़ कर रही है हिमाचल परदेश पुलेस नमस्कार आपके साथ मैं हूँ संजीव शर्मा एक नज़र डालते हैं अभी तक ते क्राइम अफडेट पर मंदी सरका घाट में कंडा घाट के कनेर गाउं के एकिवों के खिलाब 17 साल की नाबालिक बच्ची के अफ़रन का मामला लड़की के रिस्दार में कराया सरका घाट ठाने में दर्च चांच में जुटी है पुलेस बिलासपुर के तलाई में एक महिला के साथ रास्ता रोकर कुछ लोगों ने की है खूम मार पीट जांत से माने की दी है धमकी महिला ने कराया तलाई पुलीस टेशन में आरोपियों के खिलाब मामला दर्च जांच में जुटी है पुलेस मंडी पढ़ार के बारगाओं के एक महिला के साथ घर के अंदर दाखिल होकर एक शक्स ने की है मार पीट पढ़ार थाने में आरोपियों के खिलाब मामला हुआ है दर्च मंडी में एक शक्स हुआ है ठगी का शिकार ठग ने धोके से बदला एटिम मशीन से पैसे निकालने वाले शक्स से अपना एटिम 34,020 रूपे निकाले धोके से आरोपि की खिलाप सदर थाने में मामला हुआ दर्च मंडी कोहर के जुगरा नाला के पास एक कार गिरी 600 फिट खाई में हासे में कार ड्राइबर हुआ खायल, गोहर थाने में मामला हुआ दर्ज, हासे की वज़े जानने में जूती है पुलिस बिलासपूर बर्माना के जुखाला के एक शक्स को जसूर के पास मोटरसाइकल सवार ने मारी है एक शक्स को टकर इवक हुआ खायल आरोपी मोटरसाइकल सवार के खिलाप बर्माना थाने में मामला हुआ दर्ज कांगडा के शापूर में पुरेला के रहने वाले एक शक्स के साथ 5 लोगों ने की है मिलकर मारपी शापूर पुलिस टेशन में आरोपियों के खिलाप मामला हुआ दर्ज जांच में जुती है पुलिस राजधानी शिमला में हुए है दो सडक हाथ से ठियोग के मलोडी के पास खाई में गिरा एक वहन, वहन में सवार हुए लोग हुए खाय तो वहीं शीमला के होटल होलीडे होम के पास पैदल चल रहे चार लोग आये वहन की चपेट में चारों हुए खाय सदर ठाने में मामला हुआ दर्ज हासे की वज़े जानने में जुटी है पुलिस बिलासपूर स्वारगहट रोना में एक शक्स के साथ कुछ लोगों ने की है मारपीट स्वारगहट ठाने में आरोपियों के खलाब मामला हुआ दर्ज काणडा के भुहारना थाने में दर्ज हुए है मारपीट के तीन मामले मलेड गाउं के एक शक्त के साथ कुछ लोगों ने की है मारपीट तो वही भुगा स्लो में कुछ लोगों ने मिलकर एक शक्त के साथ की है मारपीट दोनों प्रक्षों ने कराया एक दूसरे की खलाप मामला दर्ज कातिलाना हमले के मामले में ठियो के एक शक्स को शिमला की ढली धाना पुलिस ने किया है गिर्फतार जारी है पुलिस की जांच तो ये था अभी तक का सीटी क्राइम अफडे जल्द हाजिर होंगे फिर से क्राइम अफडेट को लेकर लेकिन तब तक आप होशार रहिए साथान रहिए खबरदार रहिए नमस्कार